टेस्ट थ्री के फिफ्टीन वर्ड्स तक हमने डिस्कस कर लिए थे और भाई फिफ्टीन वर्ड्स डिस्कस किए तो एक के साथ पाँच वर्ड थे, यानी मैं कह सकता हूँ कि हम लोग पिचहत्तर वर्ड्स पिछली वीडियो में सीख गए थे। ठीक है, अब एक बार फिर कोशिश करते हैं कुछ और वर्ड्स, कुछ और वर्ड्स सीखने की। देखो फर्स्ट वर्ड आया मेरे पास एक्सपेडाइट। फर्स्ट वर्ड मेरे पास आया भाई क्या, एक्सपेडाइट। इस एक्सपेडाइट का मतलब भी होता है भाई हरी, यानी जल्दी जल्दी में कोई चीज़ करना है। याद करने की बारी आई तो भाई कैसे याद करोगे, याद करने की बारी आई तो कैसे याद करोगे। एक्स, देखो एक्स से तो आप जानते ही हो, एक्स था भाई कोई बन, किसी बंदे की कोई पुरानी गर्लफ्रेंड वगैरह थी, एक्स पे डाइट। और ये पैडी, इसको मैंने रिलेट किया था पैडी से, भाई उसकी जो एक्स थी वो पैडियों पे ज़ोर ज़ोर से जल्दबाजी में चढ़ रही थी, इस तरीके से लिंक किया था एक्स पे डाइट। बेसिकली लिंक करने का ही तरीका है और कोई तरीका नहीं है। हरी हाईलाइट आपको पता ही है, जिस चीज़ को आप हाईलाइट कर देते हो ताकि वो चीज़ नज़र आए। हिंडर, हिंडर से तो हम मिल ही चुके, वर्ब थी हिंडर यानी इंदर, और ये क्या कर रहे हैं, रुकावटें डाल रहे हैं। स्केप्टिकल, स्केप्टिकल होता है भाई कोई ऐसा बंदा जो किसी चीज़ को विश्वास ना करे। स्केप्टिकल होता है one who does not believes easily, शक्की किस्म का व्यक्ति है वो। अब ये नहीं है कि वो सिर्फ बंदा ही है, ये नहीं है कि वो सिर्फ बंदा ही है, ये कोई एटीट्यूड भी हो सकता है किसी बंदे का कि भाई उसका स्केप्टिकल एटीट्यूड है या स्केप्टिकल पर्सन है या भाई कोई उसका स्केप्टिकल रीज़न है कि उस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। और ये जो स्केप्टिकल था बच्चों, ये था क्या, ये एडजेक्टिव था। आपने सीखा है जिसके पीछे ए एल लगे वो एडजेक्टिव है, ठीक है। देखो ए एल लगता है उसके पीछे एडजेक्टिव, जिसके पीछे ए एल लगे वो ज़्यादातर केसेस में एडजेक्टिव होता है। या फिर एडजेक्टिव की एक और पहचान देख लो, उसके बाद कोई नाउन फिट करके देखो, अगर नाउन फिट हो रहा है तो भाई वो भी क्या है आपका एडजेक्टिव है। और कई बार बच्चों क्या होता है, आपको किसी नाउन को पहचानना होता है तो नाउन को आइडेंटिफाई करने के भी दो तरीके होते हैं। नाउन को आइडेंटिफाई ये कर लो, या तो उसके पीछे मेंट लगा होगा, या उसके पीछे शन लगा होगा, या उसके पीछे इस्ट लगा होगा। स्टेटमेंट लग, लगता है ना, यहाँ पर स्टेटमेंट भी लगता है, शन, शन से भी कुछ बनता है, अभी मुझे याद नहीं आ रहा। I S T भी लगता है, साइंटिस्ट लगता है, डेंटिस्ट लगता है, ठीक है। अच्छा, और हाँ, वर्ब को पहचानना हो तो इस तरीके से याद करा करो कि उसकी we to E D लगा के बन रही है क्या, नहीं नहीं बन रही तो यूँ देखो कि भाई उसकी अगर वर्ब की सेकंड फॉर्म बनाता हूँ तो क्या वो पास्ट को कन्वे कर रही है, पास्ट टेंस को, तो बना लो। और फिर भी नहीं समझ पाते तो यूँ सोच लिया करो, कोई वर्ब दिखी इसकी वी वन क्या होगी, इसके पीछे I N G लगाता हूँ तो क्या ये फिट बैठ रहा है, अगर फिट बैठ रहा है तो भाई वो वर्ब है। यानी वर्ब को भी पहचानना सीख जाओगे, एडजेक्टिव को भी पहचानना सीख जाओगे और नाउन को भी। और नाउन को तो एक और तरीके से भी पहचान सकता हूँ, हम सब ने सीखा था my, our, your, his, her, ये सब क्या थे बच्चों, ये सब पॉजेसिव एडजेक्टिव थे। यानी अगर इनके बाद कोई नाउन फिट बैठता है तो वो, इनके बाद कोई भी वर्ड फिट बैठता है तो वो क्या होगा, वो एक नाउन होगा। इस तरीके से रिलेट किया करो। नेक्स्ट वर्ड मुझे दिखा परफीडियस। देखो O U S, O U S का मतलब क्या होता है भाई, एडजेक्टिव।
ओ यू एस, परफीडियस का मतलब होता है जो आपको धोखा दे। मैंने कैसे याद रखा था भाई, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम का प्लेयर था अफरीदी, इसके अंदर फिदी दिखा, मुझे बड़ा पसंद था, इंडिया भी उसे काफ़ी रिस्पेक्ट देती थी। फिर एक दिन वो हमारे कश्मीर के बारे में, हमारे प्राइम मिनिस्टर के बारे में, हमारी कंट्री के बारे में बुरा भला बोल गया। तब मैंने देखा कि भाई परफीडियस चाहे वो अफरीदी है लेकिन वो है तो परफीदी ही, यानी धोखा देने वाला है, ठीक है, बेईमान व्यक्ति है, यानी डिसीट। डिसीट का भी मतलब वही होता है, धोखा देना, बेईमानी करना, इस तरीके से याद करा था। स्पेयरिंग, भाई स्पेयरिंग तो आपने बहुत बार सुना है, हमने देखा ही है, हम कहते भी हैं कि भाई पेन स्पेयर पड़ा है क्या तेरे पास, कोई पेन स्पेयर पड़ा है, यानी एक्स्ट्रा है क्या वो चीज़, वो होता है स्पेयर। या यूँ कह लूँ बच्चों, स्पेयर का मतलब होता है सेव करना। मेरे पास दो पेन है, एक मेरे खुद के लिए और एक मैंने स्पेयर कर रखा है, ये पेन खो गया तो भाई मैं इससे काम चला लूँगा, यानी मैं क्या कर रहा हूँ, अपने रिसोर्सेज को बचा रहा हूँ। मैं क्या कर रहा हूँ बच्चों, बचा रहा हूँ, यानी फ्यूगल। इस फ्यूगल का मतलब भी होता है अपने रिसोर्सेज को बचाना। या फिर एक और वर्ड भी मुझे याद आ रहा है, इकोनॉमिकल। इकोनॉमिकल भी होता है भाई अपने खर्चों को कम करना, अपने साधनों को बचाना, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड मुझे दिखा स्लगिश। स्लगिश, देखो स्लगिश का क्या मतलब होता है। स्लगिश, इसकी राइम ही मैंने बना ली थी स्लो, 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 S L U दिखा, इसका मतलब होता है समथिंग स्लो, धीरे धीरे कोई चीज़ चल रही है, कोई काम चल रहा है, तो स्लगिश हो सकता है। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया बच्चों एवरीशियस। एवरीशियस, देखो इसके पीछे फिर ओ यू एस दिखा, जिसके पीछे ओ यू एस दिख जाए वो क्या होता है भाई, एडजेक्टिव होता है। एवरीशियस को मैंने कैसे याद करा, इसका मीनिंग था भाई ग्रीडी। इसका मीनिंग क्या था, इसका मीनिंग था ग्रीडी, यानी ग्रीडी। एवेरिशियस को याद करने की बारी आई तो मैंने याद किया था, देखो इसके अंदर ही कह रहा है भाई एवेरिशियस, इसके अंदर क्या कह रहा है, अरे वाह राइस, इसके अंदर राइस दिखा और अरे वाह दिखा, यानी ये कह रहा है अरे वाह राइस। राइस देखते ही ज़्यादातर लोग ग्रीडी हो जाते हैं, खाने का मन करता है, तो उस तरीके से इसे रिलेट कर लिया था, यानी वो लालची है, ग्रीडी है। और इसका SYNONYM लगता है ग्रेस्पिंग। इसका क्या SYNONYM लगता है भाई, ग्रेस्पिंग, ठीक है। ग्रेस्पिंग को मैंने कैसे याद रखा था, ग्रेस्पिंग को मैंने याद कर लिया था ग्रैब से। ग्रेस्पिंग को मैंने याद किया था ग्रैब से कि भाई ये ग्रैब कर लेता है, यानी ये ग्रेस्प कर लेता है, इस तरीके से लिंक कर लो, ठीक है। एक और वर्ड मेरे पास दिखा जेनरस। जेनरस होता है भाई दयालु, एडजेक्टिव है ये, और जेनरस होता है दयालु, ठीक है, फुल ऑफ जेनरी। एक और वर्ड मुझे दिखा कंजेस्ट। मुझे क्या दिखा, कंजेस्ट। ये एक वर्ब थी, हम कई बार कहते भी हैं कि भाई मैं एक बेंच पर बहुत सारे दोस्त बैठे होते थे, दूसरे बेंच पर बैठ जा, यहाँ काफ़ी कंजेस्टेड सा फील हो रहा है। कंजेस्टेड ये वही वर्ड होता है, कंजेस्टेड भाई आप कंफर्टेबल सिचुएशन में नहीं हो, एक भीड़ भाड़ वाली सी चीज़ हो गई, उस सेंस में भी ये वर्ड यूज़ होता है कंजेस्टेड, ऐसे याद रख लो। एक और वर्ड मुझे इसके अंदर दिखा बच्चों, बिजारे। बिजारे भाई इसका मतलब होता है कोई चीज़ ऑर्डिनरी नहीं है, यानी वो चीज़ थोड़ी सी अच्छी है। कोई चीज़ ऑर्डिनरी होती है तो वो कॉमन होती है, बिजारे का मतलब है भाई वो चीज़ ऑर्डिनरी नहीं है, थोड़ी महंगी है या कोई अच्छी चीज़ है।
नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया बच्चों इम्पूडेंट। इम्प्यूडेंट, भाई इस वर्ड को मैंने कैसे याद रखा था, इम्प्यूडेंट। इसका मतलब होता है रूड, कोई चीज़ रूड है, या मैं कह सकता हूँ स्टबर्न, भाई कोई अड़ियल व्यक्ति है। या इसका एक और SYNONYM होता है एडामेंट, हमने सीखा भी था एडामेंट, तो भाई एडामेंट भी अड़ियल होता है। इस तरीके से इसको याद कैसे रखा मैंने, देखा डेंट और इम्पोर्टेंट, भाई किसी इम्पोर्टेंट आदमी की गाड़ी पर अगर डेंट पड़ जाए तो वो क्या हो जाता है, वो एकदम से रूड हो जाता है, लड़ाई झगड़े पर उतर आता है, मारपीट पर उतर आता है, ठीक है। पोलाइट, पोलाइट होता है भाई विनम्र। इनहेबिट, इनहेबिट से ही तो वर्ड बना इनहेबिटेंट, कहीं के निवासी। और नॉन ऑब्वियस, नॉन एक नेगेटिव प्रीफिक्स था। ऑब्वियस का मतलब तो हम कहते ही हैं, को आपसे कोई बात कहे कि भाई पार्टी में आ रहे हैं, आप कहोगे ऑब्वियस सी बात है यार आऊँगा, यानी जाहिर सी बात है। नॉन ऑब्वियस का मतलब होता है जो चीज़ ऑब्वियस नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड, इसका आंसर था भाई इंपोर्टेंट का रूड। नेक्स्ट वर्ड जो मुझे दिखा बच्चों, वो मुझे दिखा एफ्रंटेरी। एफ्रंटेरी, देखो एफ्रंटेरी का मतलब होता है भाई किसी की इंसल्ट करना। किसी की मैंने कैसे याद रखा था भाई, इंसल्ट करना। अब कोई आपकी इंसल्ट करे, कोई हमारी इंसल्ट करेगा तो वो कैसे बिहेव कर रहा है हमारे साथ, वो एक शेमलेस मैनर में बिहेव कर रहा है। बोल्डनेस तो कर रहा है वो, हमें जलील करके बहादुर तो बन रहा है, लेकिन वो एक शेमलेस तरीका है उसका, ठीक है। और याद करने की बारी अगर इसे आई बच्चों, याद करने की बारी अगर इसे आई तो इसका एक और वर्ड लगता था भाई इंसोलेंस। इंसोलेंस, इंसोलेंस कैसा था भाई, इंसोलेंस, ठीक है, याद कर लोगे। और इसका SYNONYM की अगर मैं बात करता हूँ बच्चों तो इसका SYNONYM होता है स्नैश। देखो दोनों का लिंक बता देता हूँ कैसे याद करना है। एफ्रंटोरी, फ्रंट होता है किसी बिल्डिंग का गेट वगैरह, ये कह रहा है एफ्रंटोरी, भाई इस फ्रंट पे तेरी बहुत बेइज्जती होगी, इस दरवाजे पर जाए मत, यानी आपकी इंसल्ट होगी इस दरवाजे पे। और स्नैश ये कहता है भाई सारा ही नाश हो गया आज तो, सारा नाश हो गया। और जब ऐसी गड़बड़ हो गई, सब कुछ नाश हो गया, तो क्या होगा भाई, इंसल्ट ही तो होगी। टिमिड, भाई टिमिड का मतलब होता है डरपोक, टिमिड का मतलब होता है डरपोक, ठीक है। और टिम, टिमिड होता है एडजेक्टिव की तरह काम करता है। और टिमिडिटी होती है भाई कायरता, टिमिडिटी होती है आपकी कायरता। एल्यूर, भाई एल्यूर का मतलब होता है टू अट्रैक्ट समवन, किसी चीज़ को कोई प्रलोभन देना। जैसे कोई सेल्समैन है, उसे अपनी चीज़ बेचनी है तो वो क्या करता है भाई, कोई प्रलोभन कोई लालच ही तो देता है, उस सेंस में भी ये वर्ड यूज़ होता है। और मैंने इसे याद कैसे किया था, मैंने इसे याद किया था एल्यूर को आलू रे के साथ। भाई कोई सब्जी बेचने आता है सब्जी वाला गली में, तो वो क्या कहता है, वो कहता है आलू रे आलू रे। ये देखो बोल ही तो रहा है, ये वर्ड भी अपने अंदर ही कह रहा है आलू रे आलू रे, भाई आलू ले ले, यानी वो प्रलोभन दे रहा है हमें। यानी इस एफ्रंटेरी का मीनिंग था भाई स्नैश। और एक और वर्ड मुझे दिखा बच्चों, एप्रीहेंशन। एप्रीहेंशन, एप्रीहेंशन से तो हमने सीखा था, एप्रीहेंशन तो एक नाउन था, एप्रीहेंशन से तो हम बहुत पहले मिल चुके। एप्रीहेंड, एप्रीहेंड एक वर्ब की तरह काम करता है, यानी भाई अरेस्ट कर लेना। याद कैसे किया था एप्रीहेंड को? एप्रीहेंड को तो बहुत आसान तरीके से याद किया था। एप्रीहेंड कहता है भाई आपके हैंड्स पे हथकड़ी लगा के गिरफ्तार कर लेंगे, इस तरीके से याद कर लो एप्रीहेंड। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया बच्चों टाइक। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास क्या आया बच्चों? टाइक। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया टाइक। देखो टाइक को मैंने याद किया था भाई, इसको बोलने में ही बोल रहा है ताई के। मैंने याद किया था भाई ताई के, यानी मेरी ताई के पास, मेरी ताई के पास कुछ कुत्ते हैं पालतू, उन्होंने पाल रखे हैं। यानी इस टाई के का मतलब होता है बच्चों डॉग। टाई के का मतलब क्या होता है? डॉग। और इसमें SYNONYM लगा मोंगरल, ये भी शायद डॉग की एक ब्रीड ही होती है, तो यही इसका SYNONYM था। सिली, सिली तो आपको पता ही है, कहते भी है बड़ा सिली पर्सन है भाई, यानी थोड़ा पागल सा है, थोड़ी उसमें सेंस कम है। ये वर्ड मुझे दिखा सुआव। ये वर्ड मुझे क्या दिखा भाई? सुआव। इस सुआव का एक और मीनिंग होता है बच्चों, इस सुआव का मीनिंग होता है डेबोनेयर, डेबोनेयर, डेबोनेयर। भाई इन दोनों वर्ड्स का ही मीनिंग होता है स्वामी भक्त। भाई आप किसी के अंडर में काम करते हो और आप उसकी बहुत ज़्यादा चापलूसी करते हो या उसके सारे डिसीजंस मान लेते हो, उस सेंस में ये वर्ड यूज़ होता है डेबोनेरिया सुआव। याद कैसे रखा था भाई? भाई बिग बॉस देखते हो सारे? मैं तो देखता था। डेबोनेयर, डेबोनेयर को मैंने ऐसे याद रखा था भाई कि जो डेबो थी उसके अंदर डेबोलीना थी एयर, उसकी इतनी हवा थी कि उसका हस्बैंड जो था ना अभिनव, वो पूरा ही स्वामी भक्त था। इस तरीके से याद रख लो भाई, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास है इन अनडुएट। इन अनडुएट का मतलब होता है बाढ़ आ जाना, फ्लड, फ्लड, इन अनडुएट। याद करने की बात आई तो भाई इसका रट्टा नहीं है, सीधा सीधा याद रखो। डेरिसन, देखो डेरिसन क्या होता है, डेरिसन क्या होता है भाई? मैंने तो ऐसे रखा था कि कोई सन अपने पापा से डरता ही नहीं। क्यों नहीं डरता? यानी वो दोनों बाप बेटे कैसे हैं, मजाकिया हैं, जीयरिंग। और भाई मजाकिया भी इतने हैं कि दोनों साथ में बैठ के ही बोतल वोटल पी रहे हैं, यानी एक रेडिकुलस वे है उनका, कोई अच्छी चीज़ नहीं है ये, नेगेटिव वे, यानी उनका एक रेडिकुलस वे है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड मुझे दिखा इडियोटिक। इडियोटिक से तो आप मिलते ही हो, कहते ही हैं इडियट, कोई इशू नहीं है। रिस्पेक्ट भी आपको पता है। नेक्स्ट वर्ड मुझे दिखा भाई सेंशोर। सेंशोर, देखो एक और वर्ड होता है सेंसर। मैं इन दोनों वर्ड को याद रखता हूँ। सेंसर बोर्ड क्या करता है, फिल्म में से काट छाट कर देता है, जो कोई ऐसा हो भाई नहीं दिखाना टीवी पर, दंगे वंगे हो जाएंगे, लोगों की भावनाएं भड़केगी, तो वो उसे काट देता है। तो मैंने ऐसे याद करा था कि भाई जो सेंसर बोर्ड होता है, यानी सेंसर बोर्ड का मतलब काट छाट करता है, वो हमेशा सेंश्योर करता है। सेंश्योर का मतलब होता है निंदा करना, क्रिटिसाइज करना, अभी अभी पीछे सीख के ही हटे, डेनिग्रेट करना, किसी की आलोचना करना। तो मैंने तो यूँ रिलेट कर लिया था कि भाई जो सेंसर बोर्ड होता है वो सेंश्योर करता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। नेक्स्ट वर्ड था रोग। रोग भाई ये तो अपने आप में ही बोल रहे हैं रोग, यानी इसे रोग है, और इसे कैसा रोग है, इसे रोग है डिसऑनेस्टी का। ये एक बेईमान व्यक्ति है। ये क्या है, एक बेईमान व्यक्ति है, ठीक है। एक सेकंड, ये एक बेईमान व्यक्ति है, ठीक है। और भाई अनसर्टेनिटी तो हम कहते ही हैं, अनसर्टेनिटी अनिश्चितता, किसी चीज़ की निश्चिंतता नहीं है, वो चीज़ होगी भी या नहीं नहीं पता। पेरिल, भाई पेरिल का मतलब होता है समथिंग इन डेंजर, पेरिल का मतलब होता है समथिंग इन डेंजर। याद कैसे रखा भाई, कोई गायकार है पेरी सरपंच नाम का, वो बड़े डेंजर गाने गाता है, इस तरीके से लिंक कर लिया। अगर रोग के SYNONYM की बात आई तो वेस्ट्रल इसका SYNONYM होता है। वैसे तो वेस्ट्रल का मतलब होता है इसके अंदर ही वेस्ट है, जो वेस्ट करता है अपने पैसे को, अपने रिसोर्सेज को, यानी उसका हाथ बहुत ज़्यादा खुला है, वो बहुत खुले हाथ से खर्चे करता है, या तो इसे इस तरीके से याद किया। लेकिन इसका मीनिंग ये भी होता है बच्चों कि वो बंदा रोग है, डिसऑनेस्ट है। और अगर कोई अपने खर्चे को खुले हाथ से करता है भाई, तो उसका एक और SYNONYM होता है जो वेस्ट करता है अपने पैसे को, प्रोफ्लीगेट। प्रोफ्लीगेट, भाई प्रोफ्लीगेट को कैसे याद करा, मैंने याद करा कि सारा प्रॉफिट जो सैलरी इसको मिलती है ये तो गेट पे ही उड़ाया जाता है, यानी ये कैसा बंदा है, ये बंदा मेरा प्रोफ्लीगेट है। एक और वर्ड मुझे दिखा प्री लिटरेट। प्री लिटरेट होता है भाई lacking the use of writing, यानी राइटिंग की टेक्निक नहीं करते, वर्बली वो चीज़ें होती रहती हैं। ठीक है, नेक्स्ट वर्ड की तरफ बढ़ते हैं बच्चों, यूफोरिया। यूफोरिया भाई इससे तो बहुत बार मिले हो, यू, यू एक रूट वर्ड है और इसका मतलब होता है something good, something good. Euphoria से ही तो वर्ड बना बच्चों यूफेमिज्म, हमने क्लासेस में बहुत बार सीखा है यूफेमिज्म। उसमें क्या होता है भाई, किसी बुरी चीज़ के बारे में किसी का अच्छा करके कह देना, यानी किसी बुरी चीज़ की इंटेंसिटी कम करके कहना। यूफोरिया भाई कोई खुशी की स्टेट, यानी इलेशन, यानी इलेशन याद रख लेना। ट्रेजिक यहीं से तो बना भाई ट्रेजिडी। एकेडमिक तो आपको पता ही है। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया बच्चों फ्रोलिक्सम। फ्रोलिक्सम होता है हंसमुख व्यक्ति। कैसे याद रखोगे, कह रहे सम, भाई सम मोमेंट्स पर तो ये रो लेता है और फिर ये हंसने लग जाता है, यानी ये क्या है, एक हंसमुख व्यक्ति है। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया एना, एनादीमा, एनाथीमा। देखो इसको सर ने कैसे याद कराया था, इसका मतलब होता है कर्ज, किसी को क्या करना, श्राप देना, किसी के बारे में भला बुरा कहना, यानी एबोरेंट। एबोरेंट सर ने कैसे याद कराया था भाई, कोई लड़का है और अपनी सासू को श्राप दे रहा है, कह रहा है एनादीमा, यानी उसको श्राप दे रहा है, उससे हेट कर रहा है, यानी एबोरेंट। ओमनी बस, ओमनी बस का तो मतलब ही होता है एक मिनी बस, इसका मतलब हो जाता है एक मिनी बस। और मिनी बस में जाते हो आप, बस की यात्रा में जाते हो तो हम क्या करते हैं, आप तो फ़ोन चलाते हो, लेकिन जब छोटे थे जब हम क्या करते थे, हम नॉवेल्स पढ़ते थे, हम बस के या ट्रेन के अंदर बैठ के स्टोरीज़ पढ़ते थे, मैगजीन्स रखते थे। यानी इस ओमनी बस का एक और मतलब भी मेरे पास हो जाता है बच्चों, story book collection. Story books के कलेक्शन को भी ये वर्ड डिफाइन करवा देता है, story book collection, story book collection. ठीक है, आगे आ जाओ भाई, क्रेवन। क्रेवन का मतलब होता है भाई कम कॉन्फिडेंस होना किसी में, यानी टिमिड। टिमिड का मतलब बोल्ड नहीं, या फिर उसके अंदर कम कॉन्फिडेंस है, यानी लेस कॉन्फिडेंट। यानी क्या होता है वो वर्ड बच्चों, लेस कॉन्फिडेंट। याद कैसे रखा, याद ऐसे रखा, इसके अंदर दिखा रावण और सी से बनाया चिल्ड्रन। किसी चिल्ड्रन के सामने रावण आ गया, या भाई जब रावण जलाते हैं, पटाखे वगैरह बजते हैं, तो उस टाइम पे बच्चे डर जाते हैं, यानी उनका कॉन्फिडेंस गिर जाता है। सेवेज, भाई सेवेज से तो शायद पहले भी मिल लिए थे, ये वर्ड तो शायद आ चुका ना। सेवेज होता है भाई वही क्रूल, और क्रूल है तो वो होता है फियर्स, उसका मैनर कैसा है भाई, फियर्स है। सेंसर, इस सेंसर से तो आप मिल चुके, इसका मतलब होता है टू कट, भाई काटना, कटनी छटनी करना, इन ऑर्डर टू इम्प्रूव। और इसके अंदर दो वर्ड और सीखने वाले मिले बच्चों, एक वर्ड मिला रिब्यूक और एक वर्ड मिला मुझे नील। रिब्यूक और एक वर्ड मुझे मिला नील। देखो नील का मतलब होता है to bend on your knees. भाई हम कई बार घुटनों के बल नहीं बैठ जाते हैं मंदिर वंदिर में या अपने मम्मी पापा के सामने बैठ गया, यानी किसी के सामने घुटनों के बल बैठ जाना in order to give respect. याद कैसे किया भाई, नील पड़ गई घुटनों के बल बैठे बैठे, in order to give respect, respect देने के लिए। ठीक है भाई। नेक्स्ट वर्ड मुझे दिखा रिब्यूक। रिब्यूक भाई रिब्यूक का क्या मतलब होता है, देखो रिब्यूक का क्या मतलब होता है भाई, इसके अंदर दिखा री मतलब दोबारा और ब्यूक मतलब भूख। भाई एक बार क्या हुआ, मैंने अभी अभी खाना खाया ही था और मुझे दोबारा भूख लग गई, मेरी मम्मी ने फिर दिया, मुझे फिर से भूख लग गई, यानी बार बार मुझे भूख लगती जा रही थी। तो अब मेरी मम्मी क्या करेगी, आखिर में तो तंग आके मुझे डांटेगी, टू स्कोल्ड। इसका मतलब ही होता है बच्चों टू स्कोल्ड। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास आया वो भी गोन, वो भी गोन। भाई इसका मतलब होता है दुखी होना, अनहैप्पी होना। सर ने याद करवाया था वर्ड, कैसे याद करवाया था, सर ने याद करवाया था वो भी गोन। भाई किसी बंदे की बंदी थी, मुश्किल से बनी थी, और वो भी गोन, वो भी चली गई, तो अब वो बंदा रो रहा है, अनहैप्पी है, यानी वो भी गोन, वो भी गोन, ऐसे करके दुख व्यक्त कर रहा है। प्रियम्बल, प्रियम्बल तो होता है भाई प्रस्ताव। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी प्रियम्बल है, और हम बुक्स वगैरह लाते हैं, कोई नई बुक उसके अं-, आ, आ, उसके अंदर भी फर्स्ट पेज पर प्रियम्बल लिखा होता है, यानी प्रस्ताव की इस बुक के अंदर क्या क्या है एक्चुअली। इंसोमेनिया, इंसोमेनिया होता है भाई नींद ना आने की बीमारी, इसे बोलते हैं अनिंद्रा का रोग। इसका एक एग्जैक्ट SYNONYM मेरे पास निकलता है बच्चों, स्लीपलेसनेस, यानी स्लीपलेसनेस। मैंने बताया था ना जिसके पीछे नेस दिखे वो नाउन है, जैसे कि वीकनेस, तो स्लीपलेसनेस भी एक नाउन है, वो व्यक्ति जिसे नींद नहीं आती। याद कैसे रखोगे, वो तो सिंपल याद हो गया, स्लीपलेस, उसे नींद ही नहीं आती। और इंसोमेनिया, भाई इंसो को मैंने याद करा था, इंसो एक पॉलिटिकल पार्टी है हरियाणा में, उसकी स्टूडेंट विंग थी इंसो। और मैनिया, अभी भाई उनकी सीट्स वगैरह कम है तो मैंने ऐसे लिंक कर लिया था कि इंसोमैनिया, इंसो वालों को नींद नहीं आ रही कि भाई हमारी सीट्स क्यों नहीं आई, सीट्स कैसे बढ़ेंगी, इस तरीके से लिंक कर लो। एक वर्ड मेरे पास निकला भाई गुलीबल, गुलीबल होता है एकदम भोला भाला, कोई इंसान नहीं होता जिसे कुछ भी कह दो वो वो मान लेगा, उसके साथ कुछ भी धोखा वोखा कर दो वो कुछ आपको कहेगा ही नहीं, वो वर्ड होता है गुलीबल। और याद कैसे रखोगे भाई, सर ने याद करवाया था मुझे भी, आपको भी करवाया। गुलीबल यानी एबल टू बी गुली, भाई इसे कोई भी गोली दे सकता है, हम यही कहते हैं कि गोली दे दी उसको, यानी एबल टू बी गोली, भाई उसे गोली दे सकते हो आप। नेक्स्ट वर्ड मेरे पास जो निकल कर आया बच्चों, वो नेक्स्ट वर्ड मेरे पास निकल कर आया डेवोर। डेवोर इसका मतलब होता है ख़राब कर देना, डिमोलिश, ध्वस्त कर देना। याद कैसे रखा था भाई, कहते ही हैं एक घर में एक दिरानी हो एक जेठानी हो, तो वो कहते ही है भाई मेरी देर, देवरानी और मेरे देवर ने घर को ख़राब कर रखा है, नष्ट कर रखा है। इस तरीके से मैंने लिंक किया था। एवायरी से हमने सीखा ही था एविएशन डिपार्टमेंट, ये वर्ड तो डेली डोज में आ चुका। एपायरी, एपायरी होता है भाई बर्ड्स का, उसका सॉरी बीज का कलेक्शन, मधुमक्खियों के कलेक्शन को कहते हैं। और इनसाइट, इनसाइट का मतलब होता है बच्चों किसी को उकसाना। इसी इनसाइट का एक और SYNONYM निकल कर आया इंस्टिगेट, किसी को उकसाना। इसी का एक और मीनिंग निकल कर आया मेरे पास बच्चों स्टिर। हमने सीखा था ना पीछे किसी आर्टिकल में, controversy stirred when the S H O issued a notice of not giving fuel to tractor owners, ऐसे करके कुछ सेंटेंस था जिसके अंदर ये वर्ड्स निकला था। ठीक है, आगे आ जाओ, कहाँ थे हम, हम थे मैसाकर। भाई मैसाकर होता है नरसंहार। कैसे याद रखा था भाई, लिंक कर लिया था, बहुत बार पढ़ा है जलियांवाला बाग का मैसाकर, यानी नरसंहार, यानी बहुत सारे लोगों की हत्या कर दी। हत्या कर दी तो क्या था, स्लोटर। स्लोटर से तो हमने एक और वर्ड भी सीखा था, स्लोटर हाउस, यानी बुच्चड़ खाना जहाँ जानवरों वगैरह को मारा जाता है। नेक्स्ट वर्ड आया मेरे पास विजिलेंट। विजिलेंट, विजिलेंट का मतलब होता है भाई केयरफुल, सतर्क है वो बंदा, ऑन गार्ड, वो बंदा बिल्कुल सतर्क है या फिर वो बंदा बिल्कुल अलर्ट है, ऑन गार्ड। ठीक है। हीडफुल, हीडफुल से तो हम मिल चुके भाई, हीडफुल से तो हम मिल चुके। इसके अंदर था हीड, हीड को मैंने लिंक किया था भीड़। भीड़ क्या करती है भाई, भीड़ आपके ऊपर ध्यान देती है, यानी आपकी अट्रैक्शन देती है आपको। तो हीडफुल का मतलब ही होता है to pay, to pay attention to something, किसी चीज़ पर ध्यान देना, to pay attention to something. Heedful भाई आप अटेंशन पे कर रहे हो, और हीडलेस, हीडलेस हो गया भाई बिल्कुल भी अटेंशन पे नहीं कर रहे, क्योंकि इसके अंदर लेस दिखा था। नेक्स्ट वर्ड को पढ़ते हैं भाई। नेक्स्ट वर्ड था अबेश। अबेश, देखो अबेश का क्या मतलब होता है भाई, अबेश का मतलब होता है बच्चों, अबेश का मतलब हो गया भाई किसी को शर्मिंदा कर देना। इसका एग्जैक्ट SYNONYM लगता है एम्बेरस। एम्बेरस याद करने की बात आई तो भाई इसके अंदर तो खुद ही कह रहा है, कह रहा है अब ऐश। आपको पता है भाई आपको पता है सलमान खान किसी टाइम में ऐश्वर्या राय को लाइक करता था और उसकी शादी अभिषेक से हो गई। तो भाई सलमान खान जब भी उसे देखता तो शर्मिंदा हो जाता, लेकिन अब सलमान खान इतना सक्सेसफुल हो गया कि अब सलमान खान शर्मिंदा नहीं, ऐश ही शर्मिंदा हो जाती है। तो ऐसे याद रखा था कि भाई अब ऐश खुद ही शर्मिंदा हो जाती है कि भाई बंदे को क्यों छोड़ दिया। इस तरीके से याद कर लो। इसका एग्जैक्ट SYNONYM मुझे मिला एम्बेरेस। एम्बेरेस, भाई एम्बेरेस को कैसे याद रखा? बार वगैरह होते हैं ना, बार वगैरह होते हैं, शराब वगैरह पीते हैं वहाँ, इसके अंदर ही दिखा बार। भाई अगर आप कभी बार के अंदर चले गए और आपका कोई फैमिली मेम्बर आपको देख ले तो आपकी इज्जत तो बिल्कुल भी नहीं बनेगी, आप शर्मिंदा हो जाओगे। इस तरीके से याद रखा था। नेक्स्ट वर्ड आया भाई रेवरेंस। देखो नाउन, ये तो एक वर्ब थी रेवरी, और यहाँ से नाउन बनाया था भाई रेवरेंस। रेवरेंस याद कैसे रखा था भाई इसको? याद किया था रिवर से, मैंने रिलेट किया था रिवर में। भाई हमारा भारत देश ऐसा है जहाँ हम नदियों की भी इज्जत करते हैं, गंगा को भी माँ कहते हैं। तो हम इज्जत करते हैं यानी हम क्या करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं। इस वर्ब का ही मतलब होता है बच्चों टू टू शो रिस्पेक्ट, ठीक है। इसी से मुझे एक और वर्ड निकल कर आया मेरे दिमाग में, वेनरेट। इसी से मुझे एक और वर्ड याद आ रहा है जी, वेनरेट। देखो वेनरेट कहाँ गया भाई, रेवरी से मैंने याद रखा था रिवर्स की भी रिस्पेक्ट करते हैं, और वेनरेट भाई हमारा तो इतना धार्मिक देश है, हम तो वानरों की भी रिस्पेक्ट करते हैं, हम तो बंदर की भी वो कहते हैं कि भाई हाँ ये भी हनुमान जी का रूप है, इसकी पूजा करो, उसकी भी रिस्पेक्ट करते हैं। तो कैसे याद रखा था, हमारा देश कैसा है कि वैनर भाई वानर को भी एट करने को सामान देते हैं, क्योंकि हम उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, हम उन्हें अपने गॉड से रिलेट करते हैं, हर चीज़ को गॉड से रिलेट करते हैं, रिवर को भी और वानर को भी गॉड से रिलेट करते हैं, इसीलिए उनकी क्या करते हैं जी, रिस्पेक्ट करते हैं। इस तरीके से याद रख लो दोनों वर्ड्स को। और भाई जैसे इस रेवर से, ये तो एक वर्ब थी, मैंने नाउन बनाया था बच्चों क्या, रेवरेंस, वैसे ही मैं क्या बनाता हूँ, इस वेनरेट से भी मैं एक नाउन बना सकता हूँ बच्चों, मैं एक नाउन बना सकता हूँ वेनेरेशन। वेनेरेशन क्या नाउन बनाया मैंने, मैंने बनाया वेनेरेशन, यानी रिस्पेक्टफुल, यानी हम रिवर की और जानवरों की भी रिस्पेक्ट करते हैं, उन्हें अपने गॉड की तरह पूजा करते हैं उनकी, ठीक है। रिब्यूक, भाई रिब्यूक से तो मिल ही आए, बार बार भूख लग रही है तो मम्मी डांट लगाएगी, यानी अब ऐश का SYNONYM तो था एम्बेरेस, और एक और वर्ड बच गया बच्चों, रूडी। रूडी, भाई इस रूडी वर्ड का क्या मतलब होता है, इस रूडी वर्ड का मतलब होता है बच्चों रेड इन कलर। इस रूडी वर्ड का मतलब होता है भाई रेड इन कलर, याद रख लोगे रेड इन कलर, इसका मतलब ही होता है रेड इन कलर। कई बार कोई हमें डांट दे या कई बार हमें गुस्सा आए तो हम गुस्से से लाल हो जाते हैं, उस चीज़ में भी ये वर्ड यूज़ होता है रेड इन कलर। तो ये था हमारे SYNONYMS का सेशन, उम्मीद करते हैं आपको ये पसंद आया होगा। अभी नेक्स्ट वीडियो जो आएगी उसके अंदर हम हमारे ANTONYMS को डिस्कस करेंगे, और आप खुद देखो इस एक शीट से कितना बेनिफिट हुआ। तीस वर्ड थे, और 30 वर्ड थे और हर एक के 4 ऑप्शन थे, यानी हम कितने वर्ड्स सीख गए बच्चों, हम 120 वर्ड्स सीख गए। और ये सारे इंपॉर्टेंट वर्ड्स हैं, ये सारे वही वर्ड्स हैं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं क्लोज टेस्ट या SYNONYMS में। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ANTONYMS के सेशन में। Thank you friends.